चुनाव की रणनीति के लिए अगर हम किसी को भी अवार्ड देने जाएंगे तो शायद भाजपा से बेहतर अभी कोई निकल कर नहीं आएगा। चाहे Bharat ratna देना हो, पद्मश्री देना हो या राष्ट्रपति बनाना हो। भाजपा को पता है कि राजनीति में इन सभी चीजों का इस्तेमाल आखिर कैसे किया जाना है। ऐसे में एक बार फिर से एक तीर से दो निशाने चलकर भाजपा सरकार ने जन्मशती से एक दिन पहले जननायक karpoori thakur को Bharat ratna देने की घोषणा मोदी सरकार का एक मास्टर स्ट्रोक मानी जा रही है। अयोध्या के राम मंदिर समारोह के आगोश में विपक्ष को दबोच लेने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से ये अगला जोरदार प्रहार है। जातीय जनगणना की मांग तो पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के साथ ही दम तोड़ चुकी थी। महिला आरक्षण में ओबीसी कोटे का मुद्दा बेअसर हो चुका था। राष्ट्रीय स्तर पर हाल फिलहाल कहीं कोई ऐसी चर्चा नहीं सुनाई दे रही थी। प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से पेश राजनीतिक वर्ण व्यवस्था के मुकाबले राहुल गांधी भी पांच सूत्री न्याय कार्यक्रम लाकर इंसाफ की लड़ाई लड़ने की बात करने लगे हैं। प्रधानमंत्री narendra modi ने गरीब, महिला, युवा और किसान को नए जमाने की चार जातियां बताया है। karpoori thakur को Bharat ratna देने की घोषणा दरअसल उसी दिशा में बीजेपी का एक अगला कदम माना जा रहा है। karpoori thakur को Bharat ratna के ऐलान के बाद बिहार के मुख्यमंत्री NitishKumar ने एक बार फिर मोदी सरकार का शुक्रिया अदा किया। NitishKumar ने कहा कि karpoori thakur ने कभी अपने परिवार को आगे नहीं बढ़ाया। आजकल लोग अपने परिवार को बढ़ाते हैं। karpoori thakur के नहीं रहने के बाद उनके बेटे रामनाथ ठाकुर को हमने बनाया। हमने भी कर्पूर जी से सीख कर परिवार में किसी को नहीं बढ़ाया। हम हमेशा दूसरे को ही बढ़ाते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश के ने पीएम मोदी का आभार जताया। उन्होंने कहा कि अच्छा किए Bharat ratna दे दिए, अच्छा है वही कहें कि उन्होंने ही किया। हमको तो पीएम का फोन नहीं आया, रामनाथ ठाकुर को प्रधानमंत्री ने फोन किया। हम तो मीडिया के माध्यम से ही उनको आभार जताते हैं। हम लंबे अरसे से मांग रखते थे। कांग्रेस भी सरकार में रही, दूसरे लोग भी रहे, लेकिन Bharat ratna नहीं दिया गया और अब उन्होंने दिया है तो हम इसका धन्यवाद दे रहे हैं। केंद्र सरकार ने मंगलवार को बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और जननायक karpoori thakur को Bharat ratna देने की घोषणा करी थी। कई राजनीतिक दलों ने मोदी सरकार के इस फैसले का स्वागत किया था। केंद्र सरकार का आभार जताने में बिहार के मौजूदा मुख्यमंत्री NitishKumar भी पीछे नहीं रहे थे। हालांकि पीएम मोदी को आभार जताती उनकी सोशल मीडिया पोस्ट चर्चा में जरूर आई। NitishKumar ने सबसे पहले रात नौ चौदह मिनट पर आ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया और कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री और महान समाजवादी नेता karpoori thakur को देश का सर्वोच्च सम्मान Bharat ratna दिया जाना हार्दिक प्रसन्नता का विषय है। केंद्र सरकार का ये अच्छा निर्णय है। karpoori thakur को उनकी सौवीं जयंती पर दिया जाने वाला ये सर्वोच्च सम्मान दलितों, वंचितों और उपेक्षित तबकों के बीच एक पॉजिटिव भाव पैदा करेगा। हम हमेशा से karpoori thakur को Bharat ratna देने की मांग कर रहे थे। वर्षों की पुरानी मांग आज पूरी हुई। दिलचस्प बात यह रही कि इस पोस्ट में NitishKumar ने पीएम मोदी का आभार नहीं जताया। कहा जा रहा है कि इस वजह से कुछ ही मिनटों के भीतर उन्होंने अपने आधिकारिक हैंडल से इस पोस्ट को डिलीट कर दिया और रात दस बजकर पचास मिनट पर एक नया पोस्ट किया। ये पोस्ट पिछली पोस्ट जैसा ही था, लेकिन पोस्ट के आखिर में एक इस बार narendra modi का नाम जोड़ दिया गया था और आभार व्यक्त कर दिया गया था।
अब ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर बिहार की राजनीति में बीजेपी ने क्या खेल किया। पहले बिहार के महागठबंधन और फिर इंडी अलायंस ब्लॉक के जरिए बीजेपी को लोकसभा चुनाव में मोदी सरकार को चैलेंज करने की तैयारियों के खिलाफ केंद्र की बीजेपी सरकार का यह फैसला एक surgical strike जैसा है। दरअसल ऐसे में जबकि ममता बनर्जी ने पश्चिम बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है, इसके बाद इंडी अलायंस ब्लॉक खड़े होने से पहले ही लुढ़कता हुआ दिखाई दे रहा है। बिहार के महागठबंधन में भी टूट का खतरा उत्पन्न हो चुका है। वैसे भी राज्यपाल से मिलकर नीतीश कुमार ऐसी चर्चाओं को एक नए सिरे से हवा तो ऑलरेडी दे ही चुके हैं। karpoori thakur को Bharat ratna दिए जाने का तत्कालीन असर क्या होगा ये भी जरा समझते हैं। दरअसल दो बार बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके karpoori thakur से जुड़े कई किस्से हैं जो उनकी सादगी और संघर्ष की गाथा बयान करते हैं। खास बात यह भी है कि उन्नीस सौ बयानवे की पहली विधानसभा में पहुंचने के बाद karpoori thakur कोई चुनाव हारे ही नहीं। सबसे पहली बात आ जाती है कि अब आभार जताना एक बहुत बड़ी मजबूरी हो चुकी है, क्योंकि डिमांड खत्म हो चुकी है। दरअसल बिहार में लंबे अरसे से karpoori thakur को Bharat ratna देने की मांग होती रही है। लंबे अरसे से पूरे प्रदेश में कर्पूरी चर्चा कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। तो जनवरी को पटना के वेटनरी कॉलेज ग्राउंड पर कर्पूरी जन्मशती समारोह का मकसद भी बिल्कुल वही है। karpoori thakur के नाम पर पिछड़ों का वोट महागठबंधन के पक्ष में करने की लालू यादव और नीतीश कुमार का संयुक्त प्रयास है। मोदी सरकार ने लालू यादव और नीतीश कुमार की मांग पूरी करने के साथ ही ऐसे मुद्दों पर शोर मचाने का मौका उनसे छीन लिया है, आभार जताने के लिए मजबूर कर दिया है। लालू यादव और तेजस्वी यादव को भले ही ऐसा करने में संकोच हो, लेकिन नीतीश कुमार ने तो ये भाव प्रकट भी कर दिया। मोदी सरकार के इस कदम से सकते में आ चुके तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि लगे हाथ बीएसपी के संस्थापक कांशीराम को भी Bharat ratna दे दिया जाना चाहिए था। वैसे लगता नहीं कि बीजेपी ज्यादा देर तक तेजस्वी यादव को निराश करेगी। कोई आश्चर्य वाली बात नहीं अगर 2027 के यूपी विधानसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार कांशीराम को भी देश का सर्वोच्च सम्मान दिए जाने की घोषणा कर डाले। अभी तो बीजेपी को यूपी में मंदिर मुद्दे के आगे किसी भी नए राजनीतिक हथियार या औजार की जरूरत पड़ने नहीं वाली। नीतीश कुमार का karpoori thakur को Bharat ratna दिए जाने पर अपनी पोस्ट डिलीट करना तो इस बात का सबूत भी। दरअसल जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो पहले narendra modi को आभार व्यक्त करना भूल गए थे, लेकिन बाद में फिर उन्होंने इसका आभार व्यक्त किया और एक नया ट्वीट भी किया। अपनी आधिकारिक प्रतिक्रिया में नीतीश कुमार ने इतनी बड़ी बात कही और जाहिर सी बात है ये जो बात है इस तरह इस समय पर सामने निकल कर आई है, जबकि अटकलें तेज हैं कि आखिर नीतीश कुमार कब तक अपने इंडिया अलायंस को बचा पाएंगे। समस्या काफी सारे लोगों को है, लेकिन सबसे बड़ी बात तो यही है कि आखिर किस तरीके से ये चीजें आगे बढ़ने वाली हैं। सवाल एक ये भी उठता है कि आखिर अब कौन कहेगा कि बीजेपी पिछड़ों का सम्मान नहीं करती। मोहन यादव को मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाने के बाद उनको बिहार भेजकर बीजेपी ने लोगों को यह संदेश तो दे ही दिया कि पिछड़ों के प्रति उनकी राजनीतिक भावना क्या है। मोदी सरकार ने karpoori thakur को Bharat ratna देकर लालू यादव और नीतीश कुमार से ये कहने का मौका भी छीन लिया है कि बीजेपी पिछड़ों के लिए कुछ नहीं करती और ना ही उन्हें सम्मान देती। महागठबंधन की बिहार सरकार में जातिगत जनगणना कराने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पिछड़ों को उनका हक दिलाने का दावा कर रहे थे। karpoori thakur को Bharat ratna मिलने के बाद बीजेपी के खिलाफ ऐसे आरोप लगाना किसी भी राजनीतिक दल के लिए अब बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका है।
और एक बात जो सामने आती वो ये कि बीजेपी जातीय जनगणना को राजनीतिक से एक तरह से दबाव मुक्त हो चुकी है। दरअसल राहुल गांधी विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस की रैलियों में लगातार जातिगत जनगणना की मांग कर रहे थे और बीजेपी दबाव में आ गई थी। ये राहुल गांधी की रैलियों का ही असर था कि केंद्रीय मंत्री अमित शाह को बिहार का दौरा कर सफाई देनी पड़ी थी कि बीजेपी जातिगत जनगणना के खिलाफ नहीं है। और तभी ये खबर भी निकल कर आई थी कि बीजेपी ने कई सीनियर नेताओं को बुलाकर ओबीसी के मुद्दे पर गंभीर विचार विमर्श किया था और उसी बैठक में विपक्षी जाति जनगणना की डिमांड को काउंटर करने के लिए ओबीसी को लेकर कुछ खास कार्यक्रम लाने के बारे विचार किया था। लेकिन तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजों ने बीजेपी को और भी ज्यादा प्रेशर से हटा दिया है। राम मंदिर समारोह के जरिए हिंदुत्व के एजेंडे को मजबूती से आगे बढ़ाते हुए बीजेपी ने बिहार में अब जातीय राजनीति में घुसपैठ कर अपने खिलाफ हमलों को न्यूट्रलाइज कर दिया है। मतलब अब बीजेपी को जातीय जनगणना जैसी डिमांड की कोई परवाह नहीं रह गई है। चौथी और सबसे अहम बात यह है कि महागठबंधन पर भी मंडराने लगा है अब टूट का खतरा। दरअसल बीजेपी के इस महाप्रहार से इंडी अलायंस पर भी टूट जाने का खतरा जबरदस्त है। मतलब ये कि नीतीश कुमार ने पाला बदल लेने की संभावना बढ़ा दी। karpoori thakur को सम्मान देकर भाजपा ने जेडीयू के साथ एक कॉमन ग्राउंड तैयार कर लिया है। इससे पहले राजभवन का दौरा कर नीतीश ने इशारा तो कर ही दिया था। अब आगे का समाचार आना बाकी है और देखते हैं क्या कुछ समाचार आता है, पर हाँ अटकलें तेज हो चुकी हैं। दरअसल Bharat ratna दिए जाने की खबर आने के बाद से कर्पूरी ग्राम में जश्न चल रहा है। समस्तीपुर जिले के पितौजिया गांव को अब इसी नाम से जाना जाता है। और खास बात यह है कि karpoori thakur के बेटे रामनाथ ठाकुर फिलहाल जेडीयू के ही राज्यसभा सांसद भी हैं। हाल ही में जब ललन सिंह को हटाने और जेडीयू की कमान बदलने की खबर आई थी तो जो नाम चर्चा में था वो रामनाथ ठाकुर का ही था। जेडीयू अध्यक्ष तो नीतीश कुमार खुद बन गए, लेकिन रामनाथ ठाकुर को राष्ट्रीय महासचिव जरूर बना दिए। देखा जाए तो रामनाथ ठाकुर पर एहसान थोपकर बीजेपी ने नीतीश कुमार को एक बार फिर से घेर ही लिया है। अब भाजपा की इस रणनीतिक जीत को आप किस तरीके से देखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।